Assalamualaikum Ji and welcome back you all to my youtube channel तो आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है वह है यूट्यूब की जो 2023 की न्यू पॉलिसी आई है about monetization तो उसके बारे में हमारी ये जो है वीडियो है ठीक है before starting this video आप लोग जल्दी से कर लें मेरे चैनल का subscribe so अगर हम लोग यूट्यूब की 2023 की पॉलिसी के बारे में बात करें the basic thing is के जो है वह चारे लोग जो हैं कुछ उनको confusion है कुछ चीजों के बारे में ठीक है about this monetization policy so सबसे पहले तो यह मैं अगर आपको बताओं कि 2023 में क्या policy आई है के आपके जो है वो 10 million अगर आपके last 90 days में व्यूज आ गए हैं shots पे ठीक है 10 million views on shots in last 90 days वो हैं और आपके चैनल का watch time 4000 hours और साथ में इसके लावा आपके जो है 1000 subscribers होना मस था लेकिन 2023 की जो policy को जिसको कहा जा रहा है कि वो मतलब थोड़ा easy कर दिया है थोड़ी change हो गई है कि अब जो है वो 500 subscribers कर दिया गए है और 3000 जो है वो आपका watch time कर दिया गया है और last 90 days में अगर आपका shots के उपर views just 3 million हों तो आपका चैनल जो है वो monetize हो सकता है ठीक है first of all तो यह monetization policy कुछ specific countries में जो है वो इस वक्त on हुई है और यह full monetization बिल्कुल भी नहीं है ठीक है इससे आपका channel half monetize होता है not full तो जो guys हमने आपको यह तो बता दिया कि भाई यह monetization policy है बड़ क्या यह पाकिस्तान में working करती है या नहीं करती है इसके बारे में हम बात करते है तो पाकिस्तान के अंदर जब भी monetization on होती है ठीक है तो किन किन चीजें के लिए eligible हो जाती है वह हम आपको बताते हैं आप अपने वाईडी स्टूडियो में जाएंगे और अर्निंग वाले section में जाएंगे तो आप देखेंगे कि क्या-क्या monetization के बाद जो टूल्स है वह on हो जाते हैं किन क्या eligible कर दिया जाता है जनके लिए तो उन में हमारे पास सबसे पहले watch page ads है और इसके बाद short feed ads है हमारे पास membership है shopping है और इसके बाद हमारे पास super chat या super thanks वाला sticker या जो भी वो सब चीज़ें ठीक है तो इन में से पाकिस्तान के अंदर just two things जो हैं वो working करती है number one is watch page ads and number two is short feed ads ठीक है या पाकिस्तान के अंदर बिलकुल भी working नहीं करती है क्योंके इससे आपकी half monetization होती है और इस half monetization में जो tools eligible कर दिये जाएंगे उन में हमारे पास है shop bank membership और super thanks वाला जो भी ये जो tools हैं ये आन होंगे जो के already पाकिस्तान में working नहीं करते हैं तमाम पाकिस्तानी creators जो earn करते हैं YouTube से वो सिर्फ watch page ads से और short feed ads से earn करते हैं ठीक है so this monetization policy is not for Pakistanis ठीक है और वैसे भी इससे जो है वो half monetization होती है जो असल earning होती है एक तरह की वो आपकी page ads और short feed ads से ही होती है ठीक है और इससानी जो है इस चीज़ को याद रखें कि उनके लिए monetization policy है वो पुरानी वाली ही है आपके लिए कोई change जो है वो नहीं आया so मलते हैं next video में ठीक I hope so कि आपको मेरी video जो है वो कारामद लगी होगी ठीक है